जय श्री राम मित्रों, आज इस वीडियो में आप जानेंगे Jaya ekadashi vrat 2024 के बारे में। इस वीडियो में आप जानेंगे कि Jaya ekadashi vrat कब है, Jaya ekadashi vrat की तिथि, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, महत्व, पारण का समय, Jaya ekadashi vrat के नियम और साथ ही जानेंगे इस दिन करने वाले कुछ खास और विशेष उपायों के बारे में। Jaya ekadashi हिंदू धर्म में एक विशेष दिन होता है। माघ मास के शुक्ल पक्ष की ekadashi को Jaya ekadashi कहते हैं। वर्ष में लगभग 24 से 26 ekadashi होती है और प्रत्येक ekadashi का अपना विशेष महत्व होता है। इसी प्रकार Jaya ekadashi का भी अपना विशेष महत्व है। यह ekadashi बहुत ही पुण्यदायी है। इस ekadashi का व्रत करने से व्यक्ति नीच योनि जैसे भूत, प्रेत, पिशाच की योनि से मुक्त हो जाता है। Jaya ekadashi के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। हर साल माघ माह के शुक्ल पक्ष में Jaya ekadashi का व्रत मनाया जाता है। इस वर्ष यह 20 फरवरी 2024 दिन मंगलवार को मनाया जाएगा। ekadashi तिथि की प्रारंभ 19 फरवरी 2024 को सुबह आठ बजकर उनचास मिनट से ekadashi तिथि की समाप्ति 20 फरवरी 2024 को सुबह नौ बजकर पचपन मिनट पर होगी। Jaya ekadashi का पारण का समय 21 फरवरी 2024 को सुबह छह बजकर पचपन मिनट से नौ बजकर ग्यारह मिनट तक है। अब जान लेते हैं Jaya ekadashi vrat के महत्व के बारे में। सनातन धर्म में माघ मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली ekadashi को अत्यंत महत्व प्राप्त है। इसे Jaya ekadashi के नाम से जाना जाता है। हर ekadashi की तरह Jaya ekadashi को भी भगवान विष्णु की विशेष तिथि माना जाता है और इसलिए इस दिन श्री हरि के भक्त पूरे समर्पण के साथ उनकी पूजा करते हैं। चूंकि इस ekadashi के अगले दिन भीष्म द्वादशी मनाई जाती है, इसलिए भारत के कुछ हिस्सों में इसे भूमि ekadashi, भौमी ekadashi और भीष्म ekadashi के नाम से भी जाना जाता है। Jaya ekadashi का हिंदू धर्म ग्रंथों में बहुत ही अधिक महत्व बताया गया है। इसका उल्लेख भव्योत्तर पुराण और पद्म पुराण में भगवान कृष्ण और राजा युधिष्ठिर के बीच बातचीत के रूप में वर्णित है। इस दिन दान पुण्य का अधिक महत्व होता है। इस दिन जो व्यक्ति दान करता है वह कई गुना अधिक पुण्य अर्जित करता है। यदि कोई व्यक्ति इस व्रत को विधिवत पूरा करता है तो भगवान श्री हरि का आशीर्वाद उस व्यक्ति को जरूर प्राप्त होता है। भगवान श्री हरि की प्रसन्नता जिस घर पर बनी रहती है उस घर में माता लक्ष्मी का हमेशा वास रहता है। उस घर में दुख दरिद्रता कभी नहीं आती। Jaya ekadashi के दिन श्री हरि का नाम जपने से पिशाच योनि का भय नहीं रहता है।
पद्म पुराण के अनुसार स्वयं महादेव ने नारद जी को उपदेश देते हुए कहा था कि ekadashi का व्रत महान पुण्य देने वाली होती है। कहा जाता है कि जो मनुष्य ekadashi का व्रत रखता है उसकी पितृ और पूर्वज कुयोनि को त्याग कर स्वर्गलोक चले जाते हैं। अब जान लेते हैं Jaya ekadashi vrat की पूजा विधि के बारे में। माघ माह का महीना पवित्र और पावन होता है। इस मास में व्रत और तप का बड़ा ही महत्व है। इस माह में शुक्ल पक्ष में आने वाली ekadashi को Jaya ekadashi कहते हैं। Jaya ekadashi के दिन पूरे समर्पण के साथ भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। व्रत करने वाला व्यक्ति को सूर्योदय के समय उठना चाहिए और स्नान करना चाहिए। भगवान विष्णु की एक छोटी मूर्ति पूजा स्थल पर रखी जाती है और भक्त भगवान को चंदन का लेप, तिल, फल, दीपक और धूप चढ़ाते हैं। इस दिन विष्णु सहस्त्र नाम और नारायण स्तोत्र का पाठ करना शुभ माना जाता है। द्वादशी के दिन ब्राह्मणों को भोजन करवाकर उन्हें जनेऊ सुपारी देकर विदा करें, फिर भोजन करें। Jaya ekadashi का व्रत करने से व्यक्ति नीच योनि जैसे भूत प्रेत पिशाच की योनि से मुक्त हो जाता है। अब जान लेते हैं Jaya ekadashi की कथा के बारे में। नंदन वन में उत्सव चल रहा था। इस उत्सव में सभी देवता, सिद्ध संत और दिव्य पुरुष वर्तमान थे। उस समय गंधर्व गायन कर रहे थे और गंधर्व कन्याएं नृत्य प्रस्तुत कर रही थी। सभा में माल्यवान नामक एक गंधर्व और पुष्पवती नामक एक गंधर्व कन्या का नृत्य चल रहा था। इसी बीच पुष्यवती की नजर जैसे ही माल्यवान पर पड़ी, वह उस पर मोहित हो गई। पुष्यवती सभा की मर्यादा को भूलकर ऐसा नृत्य करने लगी कि माल्यवान उसकी ओर आकर्षित हो गए। माल्यवान गंधर्व कन्या की भंगिमा को देखकर सुध-बुध खो बैठा और गायन की मर्यादा से भटक गया, जिससे सुरताल उसका साथ छोड़ गया। इंद्र को पुष्यवती और माल्यवान के अमर्यादित कृत्य पर क्रोध हो आया और उन्होंने दोनों को श्राप दे दिया कि आप स्वर्ग से वंचित हो जाएं और पृथ्वी पर निवास करें। मृत्युलोक में अति नीच पिशाच योनि आप दोनों को प्राप्त हो। इस श्राप से तत्काल दोनों पिशाच बन गए और हिमालय पर्वत पर एक वृक्ष पर दोनों का निवास बन गया। यहाँ पिशाच योनि में इन्हें अत्यंत कष्ट भोगना पड़ रहा था। एक बार माघ माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi के दिन दोनों अत्यंत दुखित थे। उस दिन वे केवल फलहार रहे थे। रात्रि के समय दोनों को बहुत ठंड लग रही थी, अतः दोनों रात भर साथ बैठकर जागते रहे। ठंड के कारण दोनों की मृत्यु हो गई और अनजाने में Jaya ekadashi का व्रत हो जाने से दोनों को पिशाच योनि से मुक्ति भी मिल गई। अब माल्यवान और पुष्यवती पहले से भी सुंदर हो गई और स्वर्गलोक में उन्हें स्थान मिल गया। देवराज ने जब दोनों को देखा तो चकित रह गए और पिशाच योनि से मुक्ति कैसे मिली यह पूछा।
माल्यवान ने कहा, यह भगवान विष्णु की Jaya ekadashi का प्रभाव है। हम इस एकादशी के प्रभाव से पिशाच योनि से मुक्त हुए हैं। इंद्र इससे अति प्रसन्न हुए और कहा कि आप जगदीश्वर के भक्त हैं, इसलिए आप अब से मेरे लिए आदरणीय है। आप स्वर्ग में आनंद पूर्वक विहार करें। कथा सुनकर श्री कृष्ण ने यह बताया कि Jaya ekadashi के दिन जगतपति जगदीश्वर भगवान विष्णु ही सर्वथा पूजनीय है। जो श्रद्धालु भक्त इस एकादशी का व्रत रखते हैं, उन्हें दसवीं तिथि से एक समय आहार करना चाहिए। इस बात का ध्यान रखें कि आहार सात्विक हो। एकादशी के दिन श्री विष्णु का ध्यान करके संकल्प करें और फिर धूप, दीप, चंदन, फल, तिल एवं पंचामृत से विष्णु की पूजा करें। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार जय एकादशी के दिन व्यक्ति को अपने दिल में दुश्मनी रखने से बचना चाहिए और पूरे दिल से और आत्मा से भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। किसी भी समय शत्रुता, धोखे और वासना की भावनाएं मन में नहीं लानी चाहिए। इस अवधि में नारायण स्तोत्र और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना भी काफी लाभकारी रहेगा। इस व्रत को पूरे विधि विधान से करने वालों पर माता लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु की कृपा बरसती है। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।